हेलो दोस्तों, वेलकम टू द चैनल. आज TPMS में TPMS के बारे में कुछ बताना चाहता हूँ, जो क्रेटा में आजकल बाय डिफ़ॉल्ट आता है, सब मॉडल में आता है, बेसिक ई से लेके टॉप एंड एस एक्स ओ तक सेम मॉनिटरिंग सिस्टम आता है। इसका खासियत यह है कि इसमें हमेशा हमें प्रेशर के बारे में पता चलता है कि कितना पीएसआई कौन सा टायर पे है। अभी आप यहाँ देख रहे हो, मेरा तीन टायर्स में 34 है और सामने एक एक टायर में 33 है। इसको हवा भरवाना पड़ेगा, लेकिन इसका और एक बेनिफिट बता देता हूँ जो मैंने रिसेंटली फेस किया है। रियर का लेफ़्ट टायर में एक वार्निंग जैसा आ रहा था, जहाँ यहाँ पीछे जो टायर है वहाँ बबल जैसा आता है। इसका वार्निंग वैसा आता है, जो बबल जैसा ऑन ऑफ जैसा आता है, वाइट में ही रहता है सिंबल। तो उससे पता चलता है कि इसमें हवा कम है। सो, मुझे लगा कि उसमें हवा कम है, अराउंड थर्टी वन था, फिर भी वो वार्निंग दिखा रहा था, क्योंकि मैं पहली बार इस वार्निंग को फेस कर रहा था, इसलिए मुझे समझ में नहीं लगा। मैं सोच मैंने सोचा कि हवा कम है इसलिए हवा भरवाया। एक्चुअली पूरे सब के सब में थर्टी थ्री भरवाता हूँ मैं, सर थर्टी थ्री भराया, फिर भी फिर थर्टी थ्री भरा के पाँच दस किलोमीटर चलाया, फिर भी वो वार्निंग गया नहीं। सो, मैंने सोचा अगर थर्टी फाइव भरा के देखते हैं कि क्या होगा करके, फिर थर्टी फाइव हवा भराया वो सब के सब टायर्स में, फिर भी दस किलो दस से पंद्रह किलोमीटर चलने के बाद वो वार्निंग वैसे ही रहा। मैंने कस्टमर केयर को फ़ोन किया जो Hyundai का सर्विस सेंटर में होता है। उन्होंने कहा कि आप गाड़ी लेके आओ, हम लोग चेक करके फिक्स करके देंगे। लेकिन मुझे वहाँ जाने का टाइम नहीं था, क्योंकि वो वीक डे था, मुझे ऑफिस जाना था, इसलिए मैंने सोचा किसी टायर शोरूम में दिखा दूँ। जब मैं टायर शोरूम में गया तो फिज़िकली उन लोगों ने टायर चेक करके बोला और हवा भी भरा, चेक करके बोला ये आपका TPMS में कुछ प्रॉब्लम है, TPMS मॉनिटरिंग सिस्टम में प्रॉब्लम है, लेकिन वो पीछे का टायर में कुछ प्रॉब्लम नहीं है। सो, वहाँ से मैं वापस आया और जब वीकेंड आया, सैटरडे जो मेरा छुट्टी होता है, तो मैं शोरूम गया, सर्विस सेंटर गया, वो जो शोरूम के साथ में ही जुड़े हैं।
वहाँ जाने के बाद मुझे पता चला कि वो टायर में एक पिन घुसा हुआ था। सो हम पिन ऐसा घुसा हुआ था कि मैंने अगर आ, उनको पूछा जो जिसने रिपेयर किया उनको पूछा अगर पिन अंदर था तो हवा गया क्यों नहीं? वो बोल रहा था टेन सेकेंड्स में एक बार दो तीन बबल आ रहा था बहुत छोटा सा पंक्चर था। इसलिए आपको शायद पता नहीं चला आ, करके बोला और उन्होंने पंक्चर फिक्स करके दिया। शोरूम वाले जैसे आपको पता है वो नॉर्मल पंक्चर नहीं डालते हैं वो जो मशरूम पंक्चर करके एक होता है। एक्चुअली ट्यूबलेस टायर में मशरूम पंक्चर ही डालना चाहिए लेकिन यहाँ हर शॉप में हर पंक्चर शॉप में या हर टायर शॉप में मशरूम पंक्चर किट अवेलेबल नहीं रहता इसलिए हम नॉर्मल जो वो आ, उनकी स्क्रू से होल करके बाद में एक स्ट्रिप जो गमी स्ट्रिप होता है उसको चिपका देते हैं जैसे कि नॉर्मल ट्यूबलेस पंक्चर है। लेकिन हमें वो अवॉइड करना चाहिए क्योंकि उसमें फ्यूचर में उस पंक्चर ओपन फिर से ओपन होके हवा लीक होने का चांसेस है। लेकिन मशरूम पंक्चर में टायर के लाइफ टाइम में लीक लीक होने की चांसेस नहीं इसलिए। सो, मुझे लगा कि जैसे कि मेरा पहले पहले कार में ये TPMS नहीं था तो जब भी हवा कम होता तो मैं भरता था। और अगर ऐसे ही इस कार में अगर ये नहीं होता तो वही मैं कंटिन्यू करता। जब भी पेट्रोल भराता था तो हवा भरा के चलाता था। मुझे शायद पता भी नहीं चलता कि मेरे टायर में पंक्चर है। इसलिए ये TPMS बहुत यूज़फुल चीज़ है दोस्तों। ये मुझे एक्सपीरियंस हुआ मेरे नया क्रेटा में। तो आप सबको शेयर करना अच्छा समझा। जब भी आप जो बबल जैसा वार्निंग आता है किसी एक टायर में, आप हवा भर के देखिए, बाद में भी वो वार्निंग नहीं चला तो उसमें एक छोटा सा पंक्चर ज़रूर होगा। इसलिए शेयर करना मैं ठीक समझा। थैंक यू दोस्तों, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन क्लिक कीजिए। मैं आपको मेरा ऐसी एक्सपीरियंस, मेरा नए कार के बारे में जो भी एक्सपीरियंस मुझे नया मिलता है तो मैं शेयर करूँगा। Thank you.